Hi guys, good evening. If you have forget any lock screen on mobile, so don't worry, I will help you on this video. दोस्तों, अगर आपका कोई भी मोबाइल है आपके पास और उसमें आप जो पिन पैटर्न पासवर्ड लगा दिए हैं, आपके बच्चे, भाई या तो आपके मिस आप खुद लगा दिए हैं और वो आप मीन्स आपको याद नहीं है वो लॉक स्क्रीन, तो आप अपने फ़ोन को अनलॉक नहीं कर रहे होंगे और जब आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा तो आप उस फ़ोन से कहीं कॉल मैसेज मैसेज भी नहीं कर सकते हैं। जैसा कि ये फ़ोन में देख रहे हैं लॉक लगा हुआ है, अगर ये ये फ़ोन से अगर मैं चाहूँ कहीं पे कॉल करूँ आपको या तो अपने फैमिली को, तो जब तक मैं सही पैटर्न सही पिन पासवर्ड नहीं डालूंगा ये फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, तो आज की वीडियो में आप यही जानेंगे कि अगर आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो, Vivo, Oppo, Realme, Asus, Nokia, Infinix, Gionee, कोई भी फ़ोन, सिर्फ एप्पल छोड़ के, एंड्रॉयड की बात हो रहा है यहाँ पे, एंड्रॉयड स्मार्टफोन होना चाहिए, तो आप हमारी इस वीडियो वीडियो के हेल्प से उस लॉक स्क्रीन को, भूले हुए लॉक स्क्रीन को चुटकी में आप अनलॉक कर सकते हैं, बिना डाटा लॉस, बिना कंप्यूटर, बिना इंटरनेट के मदद से। जी हाँ दोस्तों, आपको सर्विस सेंटर भी नहीं जाना होगा, मैं यहीं से आप सभी का गारंटी लेता हूं। चलिए, पहला स्टेप क्या है मैं आपको बताता हूं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने बारे में बता देता हूं। मेरा नाम है संजीत वर्मा और मैं 12 सालों से आईटी सेक्टर से जुड़ा हुआ हूं, जो मोबाइल से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, और अपने पास तीन ब्रांड का सर्विस सेंटर भी है, Oppo, Realme, Samsung. Oppo, Realme, Samsung. ये मेरे हाथ में ब्रांड कोई भी हो मैटर नहीं करता, जो मैं ट्रिक बता रहा हूं उस ट्रिक को फॉलो कीजिए, आपका सारा फोन अनलॉक होगा। पहला स्टेप, इमरजेंसी कॉल आप अपने फ़ोन में सर्च कीजिएगा, हो सके आपके फ़ोन में यहाँ बीच में या तो लेफ्ट में राइट में, लेकिन मेरे फ़ोन में यहाँ पे शो हो रहा है, देख रहे हैं यहाँ पे है और यहाँ पे इमरजेंसी कॉल्स ओनली का ऑप्शन आ रहा है फ्रेंड्स, देख रहे हैं। तो दोस्तों, पहला यूनिक कोड का हम लोग ट्राई करेंगे। पहला यूनिक कोड, यूनिक कोड होता क्या है और अब देख लीजिए, पहले पहले सीख लीजिए। Star hash five two double zero triple six star sorry star triple nine zero double eight और लास्ट में स्टार हैज स्टार हैज, ये रहा। इसको बोलते हैं यूनिक कोड। और इस कोड पे तीन बार कॉल करना है, इस तरह से ओके आएगा, ओके कर देना है। और ये मेरा सेकंड हुआ, ये मेरा थर्ड हुआ, ये मेरा यहाँ पे ओवर हुआ। अब इस कोड को यहाँ से हटा दीजिए, ये कोड सभी फ़ोन के लिए है, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये देखिए, ये जो मैं कोड देने वाला हूँ ये कोड गूगल FRP कोड है और जो हर फ़ोन के लिए है, लेकिन इसके साथ एक ही डिमेरिट है, अगर आप रिसेंटली देख रहे हैं तो ये, ये वाला जो कोड मैं दूंगा गूगल FRP कोड वो काम करेगा। अगर आप ये वीडियो ये मार्च, मार्च के बाद देख रहे हैं, अप्रैल में देख रहे हैं और अप्रैल में ट्राई कर रहे हैं तो ये ट्रिक काम नहीं करेगा। उस कंडीशन में आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आपको नया वाला गूगल FRP कोड हमारी टीम से लेना होगा। तो आप जैसे ही कमेंट करेंगे कि सर हमको नया वाला गूगल FRP कोड दिया जाए, तो हमारी टीम में से कोई विद इन दो या तीन घंटे के अंदर में आपको दे दिया जाएगा। ये देखिए गूगल FRP कोड होता कि star hash star hash zero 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 seven four five zero double nine star hash star hash, ये रहा। और इस कोड पे वन टाइम कॉल करना है, ओके आएगा, ओके करके छोड़ देना है। अब यहाँ पर भी ओवर हो गया, अब इसको यहाँ से हटा देना है। अब फ्रेंड्स एक लास्ट कोड है, ये देखिए स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज, यहाँ पे इंजीनियर मोड नाम का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। यहीं से आपका पासवर्ड जो आप भूल गए हैं सारा रिकवर होगा, डाटा भी रिकवर होगा। चलिए कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देख रहे हैं फ्रेंड्स, आप दस से बारह ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे दस से बारह ऑप्शन है। पहला, पहला यहाँ से मैनुअल टेस्ट आपको खोजना होगा। हो सके आपके, आ, आपके फ़ोन में मैनुअल टेस्ट नीचे हो, लेकिन मेरे फ़ोन में यहाँ पे ऊपर से फ़ोन नंबर पे, इसको यहाँ पे टच करेंगे और डिवाइस डबिंग में चले जाना है। डिवाइस डबिंग में जाने के बाद आपको sensor self test and calibration, इसको क्लिक करेंगे हम और यहाँ पे सेंसर बंद है, तीनों को इस तरह से टच करके एक बार में छोड़ देना है। कोई पास होगा कोई फेल होगा। हो सके आपके फ़ोन में दो सेंसर हो, दोनों को टच कीजिएगा। हो सके आपके फ़ोन में छः सेंसर हो, छः को टच इस तरह से करना, लेकिन आपका एक या दो जरूर पास मिलेगा, ठीक है। और ग्रीन कलर में इस तरह से लिखा रहेगा टेस्ट पास, देख रहे हैं। अब इसको यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद फ्रेंड्स अब आ जाइए यहाँ पे, मैं आपको बताता हूँ फिंगरप्रिंट टेस्ट, यहाँ पे चले जाइए और सेकंड वाला ऑप्शन को करेंगे और यहाँ पे देखिए स्टार्ट इन रोल मांग रहा है, स्टार्ट इन रोल करके बैक आ जाना है। मैं यहाँ पे स्टेप मेरा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से बैक आ जाइए और लास्ट में एक ऑप्शन आएगा, हो सके आपके फ़ोन में आपको सर्च करना होगा अदर्स, आपके फ़ोन में कहीं भी हो सकता है, मेरे फ़ोन में लास्ट में है अदर्स। जैसे ही मिलेगा आपको करना क्या है, मेन बोर्ड वर्जन मिलेगा और यहाँ पे आपको एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार इस तरह से टच करना है जैसे मैंने किया, और ऊपर से सेकंड वाला ऑप्शन को टच करेंगे और यहाँ पे आपसे मांगेगा कंफर्म। फ्रेंड्स अगर आपको लगे कि हमारी इस वीडियो को देख करके पूरा स्टेप पूरा कर लिए, कंप्लीट कर लिए, तभी आप कंफर्म करें। अगर लगे जहाँ भी डाउट कि नहीं कुछ मिस हुआ है तो कंफर्म, कंफर्म ना करें, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए जैसे ही ओके करेंगे आपका wrong password dot dot reset हो गया। देख रहे हैं फ्रेंड्स, रॉन्ग पासवर्ड आपका हट गया है।
और इस फ़ोन में जो की लगे हुए हैं, की देखिए की मतलब होता है लॉक, ताला, इस फ़ोन में जितने भी लॉक लगे हुए हैं वो सब का सब पास हो गए। देख रहे हैं आप लाइव देख सकते हैं, ये सब का सब पास हो गया। और एच डी सी पी की जो है ये इस फ़ोन में सपोर्ट नहीं करता था, वो ये नॉट सपोर्टेड है। लेकिन सबसे बड़ा बात आप देख लीजिए, फीडो की और ऊपर में आर पी एम बी की, ये दोनों पास होना चाहिए, ये दोनों पास है। अब हम चेक करते हैं, आप लोगों को रिजल्ट देते हैं। और जी हाँ गाइज, देख रहे हैं आपका फ़ोन मीन्स ये फ़ोन अनलॉक हो गया है और इस फ़ोन में जितना भी एप्लीकेशन था वो सारा डाटा अवेलेबल है। जब एप्लीकेशन बचा हुआ है तो डाटा भी बचा हुआ है। उम्मीद करता हूँ अभी तक आपका एक रुपया खर्च नहीं हुआ होगा और आगे भी नहीं होगा। तो बने रहिए हमारे चैनल पे जब तक के लिए सैनटेक।